नमस्कार बंधुओं, मैं रविंद्र एक बार फिर आपके साथ आपके अपने YouTube चैनल Home Garden पे। और दोस्तों, ये सामने एक और हस्त चित्र है और आज मैं आपको यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रेखा है आज के जीवन में, जो लोग सबसे ज़्यादा पूछताछ करते हैं, क्वेरी करते हैं, भाग्य रेखा, मनी लाइन, उसके बारे में आपसे चर्चा करना चाहता हूँ और आपको बताऊंगा उसके बारे में जो खासियतें हैं। लक्ष्मी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वर्तमान में। तो चलिए, तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि दुनिया में जो हम बिलीव करते हैं या विश्वास करते हैं वो एक पावर होती है। अब बहुत से लोग हस्तरेखा पर बिलीव नहीं करते, ज्योतिष पर विश्वास नहीं करते। मैं नहीं चाहता वो विश्वास करें या ना करें, मैं उनसे सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि दुनिया में आप भगवान कहें, अल्लाह कहें, गॉड कहें, जीसस कहें, कुछ भी कहें, कोई ना कोई ऐसी सुपर पावर है जो हम सभी के ऊपर, जो हम सबसे ऊपर है और जो हम पर राज कर रही है, वो हमें प्रभावित करती है। बहुत बड़े वैज्ञानिक थे आइंस्टाइन, उन्होंने भी ये माना है कि कोई ना कोई ऐसी पावर है जो हमको नियंत्रित करती है। तो चलिए वो बात छोड़िए, आज हम बात करेंगे अपनी एक और जो मुख्य रेखा है जीवन में जिसका बहुत ज़्यादा प्रभाव है और वो है हमारी मनी लाइन। तो सबसे पहले हम जीवन रेखा को अपनी बनाएंगे। ये हमारी जीवन रेखा बनी, यहीं से हमने अपनी मस्तिष्क रेखा निकाली है। ये सभी रेखाएं मैं पहले के video में आपको बता चुका हूँ। ये हमारी हृदय रेखा और यहाँ पर हमने विवाह रेखा का भी पहले अध्ययन किया हुआ है। तो दोस्तों, जीवन में सबसे महत्वपूर्ण जो रेखा है वो है मनी लाइन। अगर आप जीवित हैं, पैसा नहीं है तो भी बहुत ज़्यादा समस्या है। तो अक्सर लोग प्रश्न करते हैं कि हम कैसे जानें कि हमारे जीवन में पैसा है या नहीं। तो आप सामुद्रिक शास्त्र या प्लम रीडिंग से कैसे जान सकते हैं, कुछ आइडिया मैं आपको आज बताई देता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर एक रेखा होती है आपके हाथ के बीचों बीच में और लगभग 50% हाथों में ये रेखा नहीं होती साधारण तौर पे, पहले मैं आपको बताऊं। तो फ्रेंड्स, पहली जो रेखा होती है, भाग्य रेखा को भी हम कई भागों में डिवाइड करेंगे आज।
जो प्रथम स्तर की रेखा होती है वो मणिबंध से निकलती हुई ऐसे बिल्कुल शुद्ध तरीके से चलती हुई आपके है जो मस्तिष्क रेखा उसे काटती हुई और ये यहाँ ऊपर तक सन क्षेत्र तक पहुँचती है। ये आपकी प्रथम भाग्य रेखा हो गई जो कुछ हाथों में इस प्रकार पाई जाती है। दोस्तों, कुछ हाथों में ये रेखा यहाँ जीवन रेखा से निकलती हुई ऐसे ही चलती हुई आगे ऊपर तक जाती है। ये दूसरे प्रकार की भाग्य रेखा हो गई। मैं आपको बहुत सरल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। कुछ क्वेरी थी, लोग कह रहे थे कि आप बहुत स्लो बता रहे हैं, यानी कि बहुत छोटी चीज़ बता रहे हैं। तो दोस्तों, मैं पहले ही बता चुका हूँ, मैं आपको अभी वर्णमाला सिखा रहा हूँ ज्योतिष की। अगर मैं अभी आपको पूरी साइन थीटा कॉस थीटा जैसे मैथ में होता है वो बताऊं तो आपके बिल्कुल कुछ समझ में नहीं आएगा। हम शुरुआत कर रहे हैं तो मैं आपको यहीं से बताना चाह रहा हूँ। और जो ज़्यादा बुद्धिमान बन रहे हैं या जो अपने आप को ज़्यादा बुद्धिमान समझते हैं मेरे कुछ दोस्त, उनसे मेरा विनम्र निवेदन है कि अपने ज्ञान को भी वो यूट्यूब पर लाएं, प्रचारित करें, जिससे लोगों का कुछ भला हो, हम भी उनसे कुछ सीखें। फिलहाल ये दूसरी भाग्य रेखा, ये पहले प्रकार की भाग्य रेखा। एक और भाग्य रेखा कई जगह से निकलती है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। पहला ये स्थान, दूसरा ये, कुछ स्थान पर यहाँ से अंदर से ये शुक्र क्षेत्र है, यहाँ से ऐसे ये ये तीसरा स्थान भाग्य रेखा का। इसी प्रकार से कुछ क्षेत्र होते हैं, ये मंगल के क्षेत्र से भी भाग्य रेखा निकल सकती है, कभी-कभी बुध के क्षेत्र से भी भाग्य रेखा निकलती है यहाँ से, ये जैसे। तो दोस्तों, ये चार प्रकार मैंने आपको बताए। अब हम वर्णन करेंगे पहले प्रकार का। अगर किसी सज्जन के हाथ में मणिबद्ध पर्वत से कोई रेखा निकली है, भाग्य रेखा, और वो शुद्ध है, साफ है, बिना टूटी फूटी हुई, और सीधे सन पर्वत तक जाती है, तो बहुत ही उच्च भाग्य उस व्यक्ति का। उसने अपनी मेहनत से सब कुछ पैदा किया है और वो जिस चीज़ में हाथ डालेगा वो सफल होती चली जाएगी।
भाग्य रेखा बहुत अच्छी है, इसी के साथ गुर पर्वत, सूर्य पर्वत और शुक्र पर्वत भी आपके अच्छी स्थिति के होने चाहिए। कभी-कभी आपकी भाग्य रेखा खराब है, ये पर्वत सही है तब तो काम चल जाएगा, लेकिन भाग्य रेखा सही है और आपका सूर्य पर्वत और गुर पर्वत और शुक्र पर्वत सही नहीं है मित्रों, तो आपकी अच्छी भाग्य रेखा भी आपके किसी काम की नहीं है। जिन हाथों में इस प्रकार की भाग्य रेखा होती है बहुत ही उच्च किस्म के जानकार होते हैं, समाज में उनका बड़ा नाम होता है और वो अत्यधिक फेमस भी हो जाते हैं। दूसरी प्रकार की भाग्य रेखा दोस्तों, ये ध्यान रखिए, अगर जीवन क्षेत्र से ये भाग्य रेखा निकली है तो इसका मतलब ये है कि व्यक्ति को अपने परिवार का भरपूर सहयोग मिला है, उसका परिवार पहले से संपन्न था, या उसके पिता, उसके ससुर, उसके भाई या पत्नी ने उसकी हेल्प की, तब जाकर उसका भविष्य बहुत ही उज्जवल हुआ। ये पहले में व्यक्ति अपनी मेहनत से सब कुछ कर रहा है, यहाँ पर व्यक्ति अपनी मेहनत कर रहा है, लेकिन उसका परिवार भी कहीं ना कहीं उसकी उन्नति में, उसके भाग्योदय में उसके साथ है। वही तरीका इस, इस रेखा के साथ भी आपके पर्वत अच्छी स्थिति पर होने चाहिए, आपकी मस्तिष्क रेखा भी सुदृढ़ होनी चाहिए, क्योंकि अच्छे भाग्य में अच्छे दिमाग का महत्वपूर्ण हाथ है। पहले प्रकार की भाग्य रेखा हमने बता दी, दूसरे प्रकार की भाग्य रेखा का भी हमने वर्णन कर दिया है। यहाँ भाग्य रेखा अगर जाकर दो मुख वाली होती हैं, एक मुख सन पर्वत की तरफ, एक मुख गुर पर्वत की तरफ जाता है, तो ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा तरक्की करता है और बहुत अच्छे उच्च पद पर पहुँचने की उसकी संभावना रहती है। दूसरी जो जीवन रेखा से भाग्य रेखा निकलती है दोस्तों, ऐसा व्यक्ति थोड़े संकोची स्वभाव के होते हैं और तुरंत निर्णय लेने में ये सफल नहीं होते। ध्यान रखिए, भाग्य रेखा पर अगर आड़ी तिरछी रेखाएँ हैं, काटा पीटी है, तो फिर व्यक्ति के जीवन में कुछ समस्याएँ आती रहेंगी। अब हम तीसरे प्रकार की भाग्य रेखा का वर्णन करेंगे और वो है अगर शुक्र पर्वत से रेखा कोई निकली है और वो आगे जाकर उसने आपकी मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा को काटते हुए वो सूर्य या सन के क्षेत्र तक गई है, तो वो भी एक प्रकार की भाग्य रेखा ही है। अब जो मैं तीसरे प्रकार की आपको रेखा बता रहा हूँ, ये, ये जो तीसरे प्रकार की रेखा है मित्रों, ये थोड़ी परेशानी दायक है। जैसे यहाँ इसने जीवन रेखा को काटा है इस भाग्य रेखा ने, तो इस स्थान पर इस समय जीवन के उस समय आपको बहुत ज़्यादा कष्ट होगा व्यक्ति को और वो परेशान भी रहेगा। जिस हाथ में ये रेखा निकली होती है शुक्र क्षेत्र से, उस व्यक्ति का भाग्योदय उसकी शादी के बाद ही होता है।
ऐसा व्यक्ति प्रेम करने में बहुत ज़्यादा कहना चाहिए, उसका प्रेम करने का तरीका बहुत अच्छा हो सकता है। उसे अपने ससुराल पक्ष से मान सम्मान, धन संपदा भी मिलती है। ये भाग्य रेखा, ये चौथे प्रकार की जो भाग्य रेखा मैं आपको बता रहा हूँ, चंद्र पर्वत के क्षेत्र से निकलकर सीधे सूर्य पर्वत तक जाती है। ये विलक्षण हाथों में ही देखने को मिलती है। प्रत्येक हाथ में ये रेखा नहीं होती। कुछ रेखाएँ भाग्य रेखा के साथ से निकलते हुए ऐसे बुद्ध पर्वत तक और सूर्य पर्वत तक जाती हैं। यह भी भाग्य रेखा का ही एक और विस्तृत रूप है। बड़े राजनेता, बड़े उद्योगपति, बहुत बड़े विज्ञान वैज्ञानिक या कलाकारों के हाथों में आपको एक से अधिक भाग्य रेखाएँ भी देखने को मिल सकती हैं। मैं आपको अभी कुछ फोटो दिखाऊंगा जो भारत के प्रसिद्ध और बहुत सफल व्यक्ति हैं उनके। तो दोस्तों, भाग्य रेखा के बारे में मैं कुछ आपको कुछ जो नॉर्मल चीज़ें हैं वो बताए देता हूँ। आज हम भाग्य रेखा पर आपको नॉलेज दे रहे हैं। भाग्य रेखा सीधी, स्पष्ट और सन और सूर्य पर्वत की ओर जाती हुई होनी चाहिए। यदि यह रेखा लाल रंग की है और मध्यमा उंगली के प्रथम पोर तक पहुँच गई है, यानी कि यहाँ तक ऊपर तक चढ़ती हुई आपको दिख रही है, तो उस व्यक्ति की मृत्यु दुर्घटनावश होगी। इसी प्रकार ये रेखा अगर फीकी है, पतली है, तो उस व्यक्ति का जो जवानी है वो परेशानी में कटेगी। जिस व्यक्ति के हाथ में ये भाग्य रेखाएँ नहीं होती हैं उस व्यक्ति का जीवन बहुत सामान्य और थोड़ा परेशानी में कटेगा। मैं गरीबी नहीं कहूँगा, व्यक्ति जीवन भर संघर्ष करता हुआ अपना जीवन व्यतीत करेगा। यदि भाग्य रेखा यहाँ शुरुआत में टेढ़ी मेढ़ी है, लहरदार है, तो व्यक्ति का जो बचपन है वो परेशानी युक्त होगा। जितनी बार ये रेखा काटी जाती है या कटती है उस क्षेत्र पर व्यक्ति को नुकसान, जीवन में बदलाव या उसका जो रोजगार है उसमें बदलाव होने की संभावना बनी रहती है। भाग्य रेखा जितनी बार टूटती है व्यक्ति के रोजगार में, नौकरी में, व्यवसाय में अंतर आते रहते हैं। जैसे दोस्तों भाग्य रेखा ऊपर चढ़ना भी शुभ नहीं है, वैसे ही मणिबंध से नीचे उतरना भी ये सही नहीं है। अगर किसी की भाग्य रेखा मणिबंध से नीचे आ रही है तो ये भी अशुभ बात है और ये हाथ में नहीं होनी चाहिए।
अगर मैं जो जैसे कह रहा था कि चंद्र पर्वत से कोई रेखा, भाग्य रेखा निकल रही है, तो यहाँ चंद्र पर्वत से अगर भाग्य रेखा निकलती है तो व्यक्ति कई बार जल यात्रा या विदेश यात्रा करता है। अगर भाग्य रेखा से कुछ रेखाएँ निकलकर गुर पर्वत पर जाती हैं तो ये अच्छी बात है। और आपके जो रोजगार के व्यवसाय हैं वो आपके दिमाग से पैदा होंगे। आप अकाउंटेंट, शिक्षक या फिर जो दिमाग से काम करने वाले काम हैं वो करेंगे। तो दोस्तों, कुल मिलाकर इसका जो भाग्य रेखा का, मनी रेखा का सार है वो यह है कि ये पचास प्रतिशत हाथों में नहीं होती है। जिन हाथों में होती है उनमें स्पष्ट होनी चाहिए, साफ होनी चाहिए। प्रथम प्रकार की भाग्य रेखा मणिबंध से निकलकर सन क्षेत्र तक जाती है। दूसरे प्रकार की जीवन रेखा से निकलती हुई सन क्षेत्र तक जाती है। तीसरे प्रकार की रेखा शुक्र पर्वत से निकलती हुई सन क्षेत्र तक जाती है। चौथे प्रकार की भाग्य रेखा का उद्गम चंद्र पर्वत से होता हुआ सूर्य पर्वत तक होता है। कुछ रेखाएँ मंगल पर्वत से भी निकलती हैं। बहुत से हाथों में भाग्य रेखा यहाँ से शुरू होकर केवल मस्तिष्क रेखा तक समाप्त हो जाती हैं, तो उन व्यक्ति का जीवन बहुत ही कष्ट में व्यतीत होता है। जिन हाथों में भाग्य रेखा साफ, सुंदर, बिना कटी, लहरदार नहीं है, वो जीवन में बिल्कुल सफल होंगे। जिनके हाथों में ये रेखाएँ कटी हुई या लहरदार हैं, सफल वो भी होंगे, लेकिन उन्हें अत्यधिक मेहनत करनी होगी और जीवन में कई बार उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ा होगा। तो आप मेरे साथ बने रहिए और आपकी अगर कोई क्वेरी है, आपकी कोई समस्या है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं ज़रूर आपका जवाब दूँगा। और हम आपको अभी देश के कुछ जो प्रमुख व्यक्ति हैं उनके हाथ के फ़ोटो आपको दिखाएंगे और मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा उनकी भाग्य रेखा का भी सार। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, ये भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। तो इनका मैं हाथ आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, इनके हाथ में जो भाग्य रेखा है वो मुख्य भाग्य रेखा बहुत टूटी फूटी हुई है। इन्होंने जीवन के प्रारंभ में काफ़ी संघर्ष किया है अपने, लेकिन इनकी एक भाग्य रेखा सूर्य पर्वत की तरफ जाती आपको दिख रही है। तो हम ऐसे ही दूसरी और जो भारत के प्रमुख व्यक्ति हैं उनको देखेंगे अभी। ये देखिए, अमिताभ बच्चन जी की हाथ की मैं रेखा आपको दिखा रहा हूँ और आप जो देख पा रहे हो इनके हाथ में प्रबल भाग्य रेखा है, आप नज़दीक से देख सकते हैं।
और ये भाग्य रेखा मणिबंध से निकलती हुई जीवन रेखा का सहारा लेती हुई और उसके बाद सन क्षेत्र तक गई है। तो जो प्रमुख व्यक्ति हैं उनके हाथों में आपने देखा कि भाग्य रेखा कितनी बढ़िया है। मैं और भी आपको कुछ हाथ दिखा रहा हूँ। ये बिल गेट्स हैं और इनके हाथ में भी आप देख सकते हैं कि बीचों बीच एक प्रबल भाग्य रेखा है। तो दोस्तों, आज मैंने आपको भाग्य रेखा यानी कि मन रेखा के बारे में आपको बताया। धन संपदा बिना भाग्य रेखा वाले हाथों में बहुत कम पाई जाती है। तो धन्यवाद इन्हीं शब्दों के साथ मित्रों, फिर मुलाकात होगी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप मेरे साथ बने रहिए यूट्यूब चैनल पर। आपकी कोई समस्या हो लिख भेजिए मुझे। धन्यवाद इन्हीं शब्दों के साथ।